Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, मैं एथलेटिक ट्रैक इवेंट्स से रिलेटेड वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में 100% हर बार आते हैं, उन्हीं क्वेश्चनों को मैं बता रही हूँ। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, बीच में स्किप मत कीजिएगा। एंड यदि आप Physical Education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। एंड प्रीवियस ईयर MCQ question भी 100 से ज़्यादा वीडियोज बनाए गए हैं and chapter wise question answer भी दिए गए हैं। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन है, 400 मीटर पुरुष बाधा दौड़ के लिए बाधा की ऊंचाई कितनी होती है? तो 400 मीटर पुरुष बाधा दौड़ के लिए बाधा की ऊंचाई होती है 0.914 मीटर। वही 400 मीटर महिला बाधा दौड़ की पूछेगा तो 0.762 मीटर। वही 110 मीटर पुरुष बाधा दौड़ की ऊंचाई पूछेगा तो 1.67 मीटर। एंड वही 100 मीटर महिला बाधा दौड़ की ऊंचाई पूछेगा तो 0.84 मीटर होगा। नेक्स्ट दोस्तों, 400 मीटर हर्डल दौड़ में पहली बाधा स्टार्ट लाइन से कितनी दूरी पर लगेगी? तो 45 मीटर की दूरी पर स्टार्ट लाइन से पहली बाधा लगेगी 400 मीटर में, महिला पुरुष दोनों के लिए। एंड 110 मीटर पुरुष के लिए 13.72 मीटर एंड महिला के लिए 100 मीटर के लिए 13 मीटर। नेक्स्ट है, 400 मीटर पुरुष बाधा दौड़ में सभी बाधाओं में आपस में कितनी दूरी होती है? तो 400 मीटर पुरुष महिला दोनों के लिए दोस्तों होता है 35 मीटर, सभी बाधाओं में आपस में दूरी। नेक्स्ट है, 400 मीटर पुरुष बाधा दौड़ में अंतिम व दसवीं बाधा अंतिम रेखा से कितने पहले लगाती है? तो 40 मीटर, महिला में भी 40 मीटर। नेक्स्ट है, 100 मीटर महिला बाधा दौड़ में बाधाओं की ऊंचाई कितनी होती है? तो 0.84 मीटर। नेक्स्ट है, 100 मीटर महिला बाधा दौड़ में पहली बाधा स्टार्ट लाइन से कितनी आगे रखी जाती है? तो 13 मीटर पर रखी जाती है। नेक्स्ट है, 100 मीटर महिला बाधा दौड़ में सभी बाधाएं आपस में बराबर कितनी दूरी पर रखी जाती हैं? तो 8.5 मीटर की दूरी पर रखी जाती हैं। नेक्स्ट है, 100 मीटर महिला बाधा दौड़ में अंतिम व दसवीं बाधा अंतिम रेखा से कितनी दूरी पहले रखी जाती है? तो 10.5 मीटर की दूरी पर रखी जाती है। नेक्स्ट है 400 मीटर महिला बाधा दौड़ में बाधाओं की ऊंचाई कितनी होती है? तो महिला बाधा दौड़ में 400 मीटर में बाधाओं की ऊंचाई zero point six seven six zero metre seven six two metre होती है। नेक्स्ट है दोस्तों एक सौ सौ मीटर एंड 110 मीटर तथा 400 मीटर बाधा दौड़ के लिए बाधाओं का भार कितना होता है? तो 10 केजी होता है। नेक्स्ट है हर्डल की चौड़ाई कितनी होती है? तो हर्डल की चौड़ाई 1.18 से 1.20 मीटर होता है। नेक्स्ट है दोस्तों स्टीपल चेज दौड़ कितनी दूरी की होती है? तो यह 3000 मीटर की होती है। नेक्स्ट है पानी बाधा दौड़ को किस नाम से जाना जाता है? जैसा कि आप सबको पता है स्टीपल चेज के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों steeple chase race में स्टीपल नामक शब्द से क्या अर्थ है? तो पानी में भिगोना, सीधा खड़ा होना, ढाल, उपरोक्त सभी इसका अर्थ है। नेक्स्ट दोस्तों steeple chase race में कुल कितनी पानी की बाधाओं को पार करना पड़ता है? जैसा कि दोस्तों इसमें पानी की बाधाएं सात पार करनी होती है। नेक्स्ट है steeple chase race में कुल कितनी बाधाओं को पानी बाधाओं को छोड़कर पार करना पड़ता है? तो 28 बाधाओं को पार करना पड़ता है पानी बाधा को छोड़कर। जैसे कि दोस्तों स्टीपल चेज यानी पानी बाधा दौड़ में 3000 मीटर पानी बाधा दौड़ में कुल 35 बाधाएं होती हैं, जिसमें से 28 बाधाएं होती हैं और सात जल वाटर जंप होता है, जल कूदे होती हैं। नेक्स्ट है steeple chase race में बाधाओं की ऊंचाई कितनी होती है? तो 0.914 मीटर होता है। नेक्स्ट है steeple chase race में बाधाओं की चौड़ाई कितनी होती है? तो 3.96 मीटर होता है। नेक्स्ट है स्टीपल चेज की बाधाओं के ऊपरी हिस्से की माप क्या होती है? तो ऊपरी हिस्से की माप माप होती है बारह दशमलव सात गुणे बारह दशमलव सात सेंटीमीटर। नेक्स्ट दोस्तों स्टीपल चेज दौड़ में बाधा से लेकर पानी के अंतिम क्षेत्र तक की लंबाई कितनी होती है? तो तीन दशमलव छह छह मीटर होती है। नेक्स्ट दोस्तों स्टीपल चेज दौड़ में पानी बाधा के अंतर्गत बाधा के पास पानी की गहराई कितनी होती है? तो सत्तर सेंटीमीटर होती है। नेक्स्ट है स्टीपल चेज दौड़ में पानी यानी कि पानी बाधा दौड़ में के अंतर्गत पानी के बॉक्स की चौड़ाई कितनी होती है? तो 3.66 मीटर होता है।
नेक्स्ट है, खेल वैज्ञानिकों के आधार पर 110 मीटर पुरुष बाधा दौड़ में बाधाओं के मध्य लगभग कितने कदम के पश्चात खिलाड़ी उछाल लेता है? तो तीन कदम के पश्चात खिलाड़ी उछाल लेता है। नेक्स्ट है, खेल वैज्ञानिकों के आधार पर 400 मीटर पुरुष बाधा दौड़ में बाधाओं के मध्य लगभग कितने कदम के पश्चात खिलाड़ी उछाल लेता है? तो पंद्रह कदम के पश्चात लेता है। नेक्स्ट है 110 मीटर पुरुष बाधा दौड़ में धावक लगभग बाधा से कितनी दूरी पहले उछाल लेता है? तो साढ़े सात फीट दूरी पहले उछाल लेता है। नेक्स्ट नेक्स्ट है, जेवलिन स्पर्धा में जेवलिन को किस कोण पर फेंका जाता है जिससे कि वो अधिकतम दूरी तय कर सके? तो 45 अंश के कोण पर फेंका जाता है। नेक्स्ट है, एथलेटिक के अंतर्गत किस सामूहिक स्पर्धा में 10 स्पर्धाएं होती हैं? तो दोस्तों डेकाथलान के अंतर्गत 10 स्पर्धाएं होती हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, डेकाथलान प्रतियोगिता किस वर्ग के लिए होता है? तो डेकाथलान पुरुष वर्ग के लिए होता है। नेक्स्ट है, डेकाथलान कितने दिन की प्रतियोगिता होती है? तो डेकाथलान दो दिन की प्रतियोगिता होती है और दस इवेंट होते हैं, पांच पांच इवेंट एक एक दिन होता है और इसमें चार ट्रैक एंड छह फील्ड इवेंट होते हैं। नेक्स्ट दोस्तों, डेकाथलान के प्रथम दिन कौन सी स्पर्धाएं होती हैं? जैसा कि दोस्तों जो कंबाइंड इवेंट होता है इसके अंतर्गत डेकाथलान, हेप्टाथलान, पेंटाथलान, ट्राइथलान आते हैं। इसमें से इन चारों के बारे में डिटेल में वीडियो ट्रिक के साथ बताई हूँ। उस वीडियो को देखने के बाद आपके सभी डाउट क्लियर हो जाएंगे, हमेशा के लिए याद हो जाएगा। तो डेकाथलान के प्रथम दिन कौन सी स्पर्धाएं होती हैं? तो इसके लिए मैंने ट्रिक बनाया था कि 100 मीटर का लंबा शर्ट पहन के ऊंची कद से 400 मीटर दौड़ा, यानी कि 100 मीटर हो गया पहला इवेंट प्रथम दिन का, और फिर दूसरा लंबी कूद, लंबा शर्ट से लंबा लंबी कूद शर्ट से 60 फुट एंड पहन के ऊंची कद से 400 मीटर दौड़ा, ऊंची कद से ऊंची ऊंची कूद और 400 मीटर से 400 मीटर दौड़, ये आपके होते हैं डेकाथलान के प्रथम दिन के स्पर्धाएं। तो इसमें आपका 100 मीटर, 400 मीटर दौड़, लॉन्ग जंप, हाई जंप, 60 फुट, ये सब आएगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ए एंड बी दोनों। नेक्स्ट है, डेकाथलान के दूसरे दिन कौन सी स्पर्धाएं होती हैं? तो डेकाथलान के दूसरे दिन जो होता है तो उसका ट्रिक है कि 110 मीटर का हर्डल लेकर डिपोजे 1500 मीटर दौड़ा। 110 मीटर का हर्डल लेकर, यानी कि दूसरे दिन का पहला इवेंट होता है 110 मीटर का बाधा दौड़, फिर दूसरा इवेंट होता है डी पोजे, यानी कि डी से डिस्कस थ्रो, पो से पोल वाल्ट, जे से जेवलिन थ्रो। 1500 मीटर दौड़ा से 1500 मीटर दौड़, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, यानी कि ए एंड बी दोनों, यानी कि सौ एक सौ दस मीटर बाधा दौड़, 1500 मीटर दौड़, discus throw, javelin throw, pole vault. तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। जो भी डाउट होगा मुझे कमेंट में बताइए, और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। एंड अभी जो एथलेटिक्स के सारे क्वेश्चंस बाकी हैं जो इम्पोर्टेंट, वो सभी पूरा करवाऊंगी। उसके बाद सभी खेलों से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे, तो आप मेरे चैनल पर बने रहिए डेली बेसिस पे। तो दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।